हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के YouTube channel creative Subhu में। जी हाँ दोस्तों, एक बार फिर से मैं मौजूद हूँ आपके सामने अपनी नई वीडियो लेकर। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस प्रकार से चाइनीज़ कंपनियां हम हिंदुस्तानियों को लूटती है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुना आपने। आज मैं बात करूंगा mobile की उन कंपनियों के बारे में जिन कंपनी ने अपने पैर भारत में इस प्रकार से पसारे हैं कि आज भारत का प्रत्येक कस्टमर इन कंपनियों के ऊपर अपने mobile के लिए झुका हुआ है।
जी हाँ दोस्तों, ये वही चाइना है जो दुनिया भर में अपने ख़राब माल के लिए काफ़ी मात्रा में प्रचुर है। जी हाँ दोस्तों, आज मैं बात करूंगा mobile की उन कंपनियों के बारे में जो manufacturing तो चाइना में होता है, लेकिन वे भारत में किस प्रकार से अपना मार्केट और विदेशों में अपना मार्केट चलाती है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ Oppo, Samsung, Vivo, OnePlus और रियलमी फ़ोन्स के बारे में। जी हाँ दोस्तों, हम कस्टमर्स आपस में ही लड़ते रहते हैं इन mobile को लेकर, लेकिन इन सब की manufacturing चाइना में होती है और इनका मालिक भी एक ही है चाइना में। अगर आपको ज़्यादा जानकारी प्राप्त करना है तो आप you Google पर सर्च कर सकते हैं बीबी के इलेक्ट्रॉनिक्स, उसमें आपको साफ-साफ लिखा मिलेगा कि किस प्रकार से Chinese company इन प्रोडक्ट को बनाती है। दोस्तों,
मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि मैंने भी एक mobile जो 2019 में ख़रीदा था, उसके ऊपर वो भी ओप्पो की कंपनी है और उसके ऊपर भी made in India का टैग है। तो दोस्तों, इस प्रकार से ये गुमराह करते हैं कस्टमर को कि ये made in India के, के भारत में बना है, पर ये जो कंपनियां होती है ये चाइना की कंपनियां होती है और ये mobile काफ़ी लंबे समय तक टिकते भी नहीं है। जी हाँ दोस्तों, इन कंपनियों के कारण आज भारत की बहुत सी mobile कंपनियां हैं जिनका मार्केट बंद हो गया है, जिनमें माइक्रोमैक्स, स्पाइस जैसी और बहुत सी कंपनियां शामिल हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।